दोस्तों, बिहार में बीपीएससी के अंतर्गत प्राइमरी स्कूलों में हेड टीचर के लिए 40,500 पदों पर विज्ञापन जारी हुआ है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आज से प्रारंभ हो, हो चुके हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि यहां पर अदर स्टेट के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, कैसे करेंगे आवेदन और इसका फॉर्म कैसे फिलअप होना है, फॉर्म में महत्वपूर्ण चीज़ें कौन कौन सी हैं, कौन कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो इसमें लगेंगे, ठीक है, क्या इंपॉर्टेंट थिंग चीज़ें आपको फॉर्म भरते समय याद रखनी है। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। हमने यहाँ पर देखो ये फॉर्म ओपन किया हुआ है बीपीएससी के अंतर्गत। ये इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फॉर्म कैसे भरना है। सबसे पहले आपको कैंडिडेट का फर्स्ट नेम डालना है, इसके बाद मिडल नेम डालना है, इसके बाद लास्ट नेम यहाँ पर आपको डालना है, फादर नेम यहाँ पर डालना है। इसके बाद यहाँ पर अगर जो विवाहित महिलाएं हैं उनके लिए उनको हस्बैंड नेम यहाँ पर डालना होगा, फिर मदर नेम यहाँ पर डालना है, इसके बाद यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना है, मैरिड हैं या अनमैरिड हैं ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अगले बॉक्स में आधार नंबर डालना है। आधार नंबर कंपलसरी नहीं है, चाहे तो आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर आप सिटीजन ऑफ इंडिया हैं या नहीं है, तो सिटीजन ऑफ इंडिया में आपको येस करना है। इसके बाद पूछा क्या आप परमानेंट बिहार के निवासी हैं, तो अगर आप परमानेंट के बिहार के निवासी हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर येस सेलेक्ट करना है। लेकिन जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं वो क्या सेलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पर अदर स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर नो सेलेक्ट करेंगे। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर नो में करके आपको दिखाता हूँ। देखिए नो हो यहाँ पर हो गया, ठीक है। तो जैसे नो हो गया, इसका मतलब ये होगा आप अदर स्टेट के अंतर्गत आ रहे हैं और यहाँ पर कोई भी रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा। यहाँ पर देखो जो अगला ऑप्शन है रिजर्वेशन कैटेगरी के ऑटोमेटिक यहाँ पर नो हुआ है और जो रिजर्वेशन कैटेगरी कोड होता है ये सारे आप नहीं फिल कर सकते। मतलब सिंपल सी बात है कि यहाँ पर आप अगर बिहार राज्य के निवासी हैं तो कोई भी आरक्षण का लाभ नहीं ले पाएंगे। आप जनरल में फॉर्म भर सकते हैं, फॉर्म भरने में कोई भी बाध्यता नहीं है। कुछ दिन पहले मैंने इसका वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में सारा कुछ बताया था और उस दिन मुझे मैंने आपको बताया था कि 90% चांसेस है कि यहाँ पर अदर स्टेट को भी मौका मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपको मौका दिया जा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और नोटिफिकेशन में कहीं पर भी ऐसा मेंशन नहीं है कि अदर स्टेट के कैंडिडेट फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप जनरल के तौर पर आराम से फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को बताना चाहता हूं बेस्ट बुक के बारे में। दोस्तों, बीपीएससी द्वारा आयोजित होने जा रही बिहार प्रधान शिक्षक भर्ती के लिए बेस्ट बुक चक्षु पब्लिकेशन द्वारा जारी कर दी गई है। इसमें जो इसका सिलेबस है, सामान्य अध्ययन और डीएलएड का जो आपका कोर्स है, पूरे कोर्स को यहाँ पर लेटेस्ट पाठ्यक्रम के अनुसार कवर किया गया है। 100% ऑफिशियल सिलेबस के आधार पर यह आधारित पुस्तक है।
बाईस सौ से ज़्यादा इसमें आपको बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए, संपूर्ण जो इसकी थ्योरी है उसको डिटेल से कवर किया गया है। इस पुस्तक में आप लोग देख सकते हैं क्या क्या आपको टॉपिक्स मिलेंगे, क्या क्या सब्जेक्ट मिलेंगे, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको टू दी पॉइंट और स्टैंडर्ड सिलेबस के अनुसार मिलने वाली है। अन्य जो मार्केट में जो भी बुक्स हैं उस बुक की अपेक्षा यह पुस्तक काफ़ी अच्छी है। या और ये पुस्तक आपको ऑनलाइन साइट AMAZON, FLIPKART पर भी मिल जाएगी। इसके अलावा नज़दीकी बुक स्टॉल पर भी मिल जाएगी। ऑनलाइन बाई करने के लिए जो बुक के लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए, एक बार चेकआउट जरूर करें। अब यहाँ पर देखिए और भी ऑप्शन है कि आप फ्रीडम फाइटर के अंतर्गत आते हैं तो ये सब नो नो आएगा क्योंकि कोई भी रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलेगा, इसलिए बाई डिफॉल्ट सब नो रहेगा। इसके बाद अगर आप डिसेबिलिटी कोई आपके अंदर है तो इसको सेलेक्ट करना, अदरवाइज इसको छोड़ देना है। अब यहाँ पर देखो नीचे आपको एड्रेस सेलेक्ट करना है, एड्रेस भरना है, तो यहाँ पर आप ऊपर विलेज, पोस्ट, हाउस नंबर वगैरह सब कुछ भर देंगे। अब मेन यहाँ पर प्रॉब्लम होगी आपको स्टेट भरने में। स्टेट में आपको क्लिक करना है यहाँ पर। अब आप सोचेंगे कि यहाँ पर यूपी का तो ऑप्शन नहीं आ रहा या अदर स्टेट का ऑप्शन नहीं आ रहा, तो अगर आप यूपी से हैं तो इस तरीके से आप यू दबाएंगे तो ये देखिए उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड आपको नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पर उत्तर प्रदेश आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे उत्तर प्रदेश आपने सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट वाला ऑप्शन होता है वो गायब हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ आपको यहाँ पर अपना पिन कोड डालना होगा। यहाँ पर देखो स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड, तो अगर आप बिहार यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट भी चुनने का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन अगर आप किसी अदर राज्य को चुनते हैं बिहार के अलावा तो यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, इसके बाद पिन कोड डाल देना है और कुछ भी नहीं करना, बस अपना एड्रेस जो है यहाँ पर आपको पूरा डालना होगा ऊपर, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहाँ पर फॉर्म भर सकती हैं। इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आपके पास जो इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंशन एडवर्टाइजमेंट वो आपके पास है या नहीं है, तो आपको यहाँ पर यस ही रखना है। यहाँ पर ईमेल आईडी डालना है आपको, ठीक है। और यहाँ पर गेट ईमेल कोड पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ईमेल चला जाएगा, उसमें एक ओटीपी होगा, उसको यहाँ पर डालना है। इसके बाद मोबाइल नंबर और फिर यहाँ पर ओटीपी लेकर के यहाँ पर ओटीपी डालना है, वेरिफिकेशन कोड डाल के रख के यहाँ पर आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। इस तरीके से फाइनल सबमिट आपका हो जाएगा। फाइनल सबमिट होने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको यूजर नेम लिखा होगा और पासवर्ड लिखा होगा, इसको आप लिख लेंगे और इसके बाद फिर लॉगिन करेंगे आगे के प्रोसेस के लिए, ठीक है। अब देखिए इसके बाद फिर से आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर अगर जो डिटेल्स आपने भरी होंगे रजिस्ट्रेशन वो खुल जाएंगी और यहाँ अगर कुछ करेक्शन आपको करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। अगर सब कुछ ओके है तो यहाँ पर नीचे दिया गया पेमेंट का ऑप्शन, यहाँ पर जा कर के आप अपना पेमेंट कंप्लीट करेंगे, ठीक है। पेमेंट कंप्लीट करने के बाद इस तरीके से पेज आपके सामने ओपन होकर के आएगा लॉगिन वाला। अब यहाँ पर आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है आपने अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा है, तो अब यहाँ से आप कंप्लीट फॉर्म जो अपना भरेंगे। आपकी जो डिटेल्स हैं वो सारी डिटेल्स आपके सामने खुल करके आएंगी। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह कि जैसे आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर टाइमर चलने लगेगा, 20 मिनट का टाइम आपको मिलेगा। इस 20 मिनट में आपको अपने फॉर्म को कंप्लीट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो फॉर्म आपने पहले भरा था वो सारी डिटेल्स आपके सामने आ रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो अन्य डिटेल्स पूछ रहा है इसको बारीकी से ध्यान से पढ़ते हुए आपको यहाँ पर फिलअप करना। जो मेन चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर देखो शैक्षणिक योग्यता का कॉलम आपके पास आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता में आपका डीएलएड, बीटी, बीएड या बीएड या बीएससी एड या बीएलएड, ये इस कोर्स के बारे में आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पर कई सारे ऑप्शंस आएंगे। इसमें सबसे पहले आपके इसमें बीएड में क्या-क्या सब्जेक्ट रहे उसके बारे में लिखना है। सेशन का मतलब आपका जो कोर्स है कितने वर्षीय है, 2 वर्षीय है, 1 वर्षीय है, ये आपको लिखना पड़ेगा। जैसे डीएलएड कोर्स या बीएड कोर्स आपने 2 वर्षीय किया हुआ तो यहाँ पर आप 2 ईयर्स लिख देंगे, ठीक है। पासिंग डेट आप मार्कशीट से देख करके लिख देंगे, इंस्टीट्यूट का नाम लिखेंगे, बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम लिखेंगे, इसके बाद मार्क्स डालेंगे, पूर्णांक डालेंगे, परसेंटेज ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर ग्रेजुएशन के बारे में पूरी डिटेल्स आपको भरनी है, इंटरमीडिएट के बारे में पूरी डिटेल्स आपको भरनी है, मैट्रिक के बारे में पूरी डिटेल्स भरनी है। इसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है कि आपने जो टेट सीटेट है वो पास किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर यस या नो करना, ये कंपलसरी है, ठीक है। अगर आपने 2012 के पहले पास किया होगा तो दक्षता परीक्षा होती है, उसको कर, क्वालिफाई करना होगा। अगर 2012 के बाद वाले हैं तो आपको यहाँ पर सीटेट या बिहार टेट आपके पास होना चाहिए और इसमें यस करना पड़ेगा। और ये प्रधान शिक्षक की भर्ती है, इस वजह से यहाँ पर क्या आपको एक्सपीरियंस भी लगाना पड़ेगा, एक्सपीरियंस कंपलसरी है। अब एक्सपीरियंस यहाँ पर दो तरीके से मांगा गया है, आपके पास जो भी एक्सपीरियंस होगा वो आपको भरना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है having minimum 8 year experience, ठीक है, as a basic grade teacher, आप पंचायती elementary teacher, urban elementary teacher, अगर इसका एक्सपीरियंस है तो आपको इसको सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर। और अगर ये वाला ग्रेजुएट टीचर आप रहे पंचायती राज या अन्य संस्थानों में तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन चुनना होगा। अब यहाँ पर एक्सपीरियंस भरना कैसे है, सपोज करो आपने टोटल 3 स्कूलों में पढ़ाया हुआ है और तीनों स्कूलों में पढ़ाने के बाद आपका जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो 8 साल बन रहा है कम से कम, ठीक है। तो यहाँ पर सीरियल नंबर पर 1 पे जाएं, किस पद पर आपने पढ़ाया हुआ है, ठीक है, किस डिपार्टमेंट में पढ़ाया हुआ है, कब से कब तक पढ़ाया हुआ है, यहाँ पर डेट सेलेक्ट करेंगे और ठीक है। और यहाँ पर जो टेनर है, टेन्योर है, कितने साल पढ़ाया है, ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा। तो सपोज करो अगर आपने 3 स्कूलों में पढ़ाया तो तीनों के यहाँ पर 1 2 3 करके यहाँ पर पूरी डिटेल्स भरनी पड़ेगी। तो टोटल ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो आपका कम से कम 8 साल होना चाहिए, ठीक है। अब इसके बारे में जैसे आगे बढ़ेंगे तो कुछ और चीज़ें आपके सामने निकल करके आएंगी, ठीक है। देखो इस तरीके से आपको यहाँ पर एक्सपीरियंस आपको भरना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर अपना शारीरिक चिन्ह जो है वो यहाँ पर आपको पहचान चिन्ह जो कुछ भी हो आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। इसके बाद फ़ोटो साइन अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। फ़ोटो साइन यहाँ पर आपको अपलोड करना है, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो, यहाँ पर सिग्नेचर, ठीक है, और यहाँ पर सिग्नेचर आपको Hindi में और यहाँ पर English में, ठीक है, यह करना पड़ेगा। इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते समय बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पर आपको केवल पीडीएफ डॉक्यूमेंट ही आपको अपलोड करना है। जो फाइल का साइज होना चाहिए वो अधिकतम एक एमबी का होना चाहिए। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे तो देखिए यहाँ पर मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट आपको लगेगा डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए, यानी हाई स्कूल की मार्कशीट। इसके बाद जो एडवर्टाइजमेंट है उसके कॉलम थ्री में जो आपके सर्टिफिकेट्स मांगे गए हैं, ठीक है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से संबंधित, वो आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना है, मार्कशीट यहाँ पर आपको अपलोड करना है। अगर एक से ज़्यादा आपके पास सर्टिफिकेट्स हैं तो आप उनको मर्ज करके आप अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एक्सपीरियंस जो सर्टिफिकेट होगा वो आपको चार नंबर पर अपलोड करना है। एस सी एस टी का सर्टिफिकेट जो बिहार राज्य के अभ्यर्थियों के लिए केवल मान्य होगा, ये यहाँ पर अपलोड करेंगे पाँच नंबर पर। डोमोसाइल सर्टिफिकेट जो एस सी एस टी अभ्यर्थी हैं बिहार के, केवल उनके लिए है, वो यहाँ पर अपलोड होगा। नॉन क्रीमी लेयर है वो यहाँ पर अपलोड होगा जो बिहार के राज्य की है, ठीक है। तो जो रिजर्वेशन वाले जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कल बिहार राज्य के अभ्यर्थियों को ही अपलोड करने हैं, अदर स्टेट वालों को अपलोड नहीं करने हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आएंगे तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पर डिसेबिलिटी कुछ है तो वो अपलोड करना है। और यहाँ पर लास्ट में फ्रीडम फाइटर वालों के लिए ये ऑप्शन है। तो कुल मिलाकर के आपके ऊपर जितने लागू होते हैं वही अपलोड करना है, जो आपके ऊपर लागू नहीं होते हैं उनको आपको छोड़ देना है। इसके बाद डिक्लेरेशन बॉक्स होगा, डिक्लेरेशन बॉक्स को क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से फॉर्म आ जाएगा, पेज आ जाएगा और यहाँ पर आपको आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कि आपका एप्लीकेशन जो है सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है और यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अपने अपने एप्लीकेशन का प्रिंट आउट लेने के लिए दोबारा से लॉगिन करना पड़ेगा, यूजर नेम पासवर्ड डाल करके, जो कि वेबसाइट है उसके थ्रू जाएंगे आप, लॉगिन करेंगे। यहाँ पर लॉगिन करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा और यहाँ से आप लोग अपने फॉर्म की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।